Hello everyone, welcome back to home tutor. आज की वीडियो में हम अध्ययन करने वाले हैं कक्षा 7 के Sanskrit विषय के आठवें पाठ का। पाठ का नाम है त्रिवर्णः ध्वजः, अर्थात तिरंगा झंडा। तो इस पाठ को हम पढ़ेंगे, इसके हर एक शब्द के अर्थ को हम समझेंगे, तो ध्यान से इसे पढ़िएगा। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसा करते हैं कि पाठ को तो नहीं पढ़ते लेकिन उसका अभ्यास कार्य सिर्फ कर लेते हैं, तो इस तरह ना किया करिए। आप पाठ को पढ़िए, इससे जो है आपको प्रश्न उत्तर करने में आसानी होगी और उन्हें याद रखने में भी बहुत ही ज़्यादा मदद मिलेगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। केचन बालकाः काश्चन बालिकाश्च स्वतंत्रता दिवसस्य ध्वजारोहण समारोहे सोत्साहं गच्छन्तः परस्परं संलपन्ति। केचन यानी कि कुछ, बालकाः यानी कि लड़के, काश्चन यानी कि कुछ, बालिका यानी कि लड़कियां, च का अर्थ होता है और, स्वतंत्रता दिवसस्य यानी कि स्वतंत्रता दिवस के, ध्वजारोहण समारोहे यानी कि ध्वजारोहण समारोह में, सोत्साहम उत्साह के साथ, गच्छन्तः यानी कि जाते हुए, परस्परम यानी कि आपस में, संलपन्ति यानी कि बातचीत करते हैं। कुछ लड़के और कुछ लड़कियां स्वतंत्रता दिवस के ध्वजारोहण समारोह में उत्साह के साथ जाते हुए आपस में बातचीत करते हैं। देवेशः, देवेश कहता है, अद्य स्वतंत्रता दिवसः, अद्य यानी कि आज, स्वतंत्रता दिवसः यानी कि स्वतंत्रता दिवस है, आज स्वतंत्रता दिवस है। अस्माकं विद्यालयस्य प्राचार्यः ध्वजारोहणं करिष्यति। अस्माकं यानी कि हमारे, विद्यालयस्य यानी कि विद्यालय के, प्राचार्यः यानी कि प्राचार्य प्रधान अध्यापक, ध्वजारोहणम यानी कि ध्वज का आरोहण, करिष्यति यानी कि करेंगे, हमारे विद्यालय के प्रधान अध्यापक ध्वजारोहण करेंगे। छात्राश्च सांस्कृतिक कार्यक्रमान् प्रस्तोष्यन्ति। छात्राश्च यानी कि और विद्यार्थी, सांस्कृतिक कार्यक्रमान यानी कि सांस्कृतिक कार्यक्रम को, प्रस्तोष्यन्ति यानी कि प्रस्तुत करेंगे, और विद्यार्थी सांस्कृतिक कार्यक्रम प्रस्तुत करेंगे। अन्ते च मोदकानि मिलिष्यन्ति। अन्ते यानी कि अंत में, च यानी कि और, मोदकानि यानी कि लड्डू, मिलिष्यन्ति यानी कि मिलेंगे, और अंत में लड्डू मिलेंगे।
डेविडः, डेविड कहता है किससे? सुचे यानी कि शुचि से। जानसि त्वम, जानसि यानी कि जानती हो, त्वम यानी कि तुम, क्या तुम जानती हो? स्माकम ध्वजः कीदृशः, स्माकम यानी कि हमारा, ध्वजः यानी कि झंडा, कीदृशः यानी कि कैसा है। शुचि क्या जानती हो हमारा झंडा कैसा है? शुचि ही, शुचि कहती है अस्माकं देशस्य ध्वजः त्रिवर्णः इति। अस्माकं यानी कि हमारे, देशस्य यानी कि देश का, ध्वजः यानी कि झंडा, त्रिवर्णः यानी कि तीन रंग का या फिर तिरंगा है, इति यानी कि ऐसा। तो शुचि कहती है कि हमारे देश का झंडा तिरंगा है या तीन रंगों का है। सलीमः, सलीम कहता है किससे? रुचे यानी कि रुचि से। अयम त्रिवर्णः कथम, अयम यानी कि यह, त्रिवर्णः यानी कि तिरंगा, कथम यानी कि कैसे, यह तिरंगा कैसे है। रुचि ही, रुचि कहती है अस्मिन् ध्वजे त्रयः वर्णाः सन्ति। अस्मिन् यानी कि इस, ध्वजे यानी कि झंडे में, त्रयः यानी कि तीन, वर्णाः यानी कि रंग, सन्ति यानी कि हैं, इस झंडे में तीन रंग हैं, अतः त्रिवर्णः इसलिए तीन वर्ण का यानी कि तिरंगा है। इस झंडे में तीन रंग हैं इसलिए यह तिरंगा है। किम त्वम एतेषां वर्णानां नामानि जानासि। किम यानी कि क्या, त्वम यानी कि तुम, एतेषां यानी कि इन, वर्णानाम यानी कि रंगों का, नामानि यानी कि नाम, जानासि यानी कि जानते हो। क्या तुम इन तीन रंगों का नाम जानते हो? सलीमः, सलीम कहता है अरे केशर वर्णः श्वेतः हरितः च एते त्रयः वर्णाः। अरे केशर वर्णः यानी कि केसरिया रंग, श्वेतः यानी कि सफेद, हरितः यानी कि हरा, च यानी कि और, एते यानी कि इसके, त्रयः यानी कि तीन, वर्णाः यानी कि रंग। सलीम कहता है कि अरे केसरिया रंग, सफेद और हरा ये तीन रंग हैं। देवेशः, देवेश कहता है स्माकं ध्वजे एते त्रयः वर्णाः किम सूचयन्ति। स्माकं यानी कि हमारे, ध्वजे यानी कि झंडे में, एते यानी कि ये, त्रयः यानी कि तीन, वर्णाः यानी कि रंग, किम यानी कि क्या, सूचयन्ति यानी कि सूचना देते हैं या बताते हैं। हमारे झंडे में ये तीन रंग क्या बताते हैं? सलीमः, सलीम कहता है शृणु, सुनो, केशर वर्णः शौर्यस्य श्वेतः सत्यस्य हरितश्च समृद्धेः सूचकाः सन्ति।
केशर वर्ण यानी कि केसरिया रंग, शौर्यस्य यानी कि वीरता का, श्वेतः यानी कि सफेद, सत्यस्य यानी कि सत्य का, हरितश्च हरित यानी कि हरा, च का अर्थ होता है और, समृद्धे यानी कि समृद्धि का, सूचकाह यानी कि सूचक या प्रतीक, संत यानी कि हैं। सलीम कहता है कि सुनो, केसरिया रंग वीरता का, सफेद रंग सत्य का और हरा रंग समृद्धि का सूचक है। शुचि ही, शुचि कहती है किम एतेषां वर्णानाम अन्यादपि महत्वम। किम यानी कि क्या, एतेषां यानी कि इन, वर्णानाम यानी कि रंगों का, अन्यदपि अन्य यानी कि दूसरा, अपि यानी कि भी, महत्वम यानी कि महत्व है। शुचि कहती है कि क्या इन रंगों का दूसरा भी महत्व है। डेविडः, डेविड कहता है आम, कथम ना ध्वजस्य उपरि स्थितः केशरवर्णः त्यागस्य उत्साहस्य च सूचकः। आम यानी कि हाँ, कथम ना क्यों नहीं, ध्वजस्य यानी कि झंडे के, ऊपर यानी कि ऊपर, स्थितः यानी कि स्थित, केशर वर्ण यानी कि केसरिया रंग, त्यागस्य यानी कि त्याग का, उत्साहस्य यानी कि उत्साह का, च का अर्थ होता है और, सूचका यानी कि सूचक या फिर प्रतीक है। डेविड कहता है कि हाँ क्यों नहीं, झंडे के ऊपर स्थित केसरिया रंग त्याग का और उत्साह का सूचक है। मध्ये स्थितः श्वेतवर्णः सात्विकतायाः शुचितायाः च द्योतकः। मध्य यानी कि बीच में, स्थितः यानी कि स्थित, श्वेत वर्ण यानी कि सफेद रंग, सात्विकतायाः यानी कि सात्विकता का, शुचितायाः यानी कि ईमानदारी का, च यानी कि और, द्योतकः यानी कि द्योतक या प्रतीक है। बीच में स्थित सफेद रंग सात्विकता का और ईमानदारी का सूचक है। अधः स्थितः हरितवर्णः वसुंधरायाः सुषमायाः उर्वरतायाश्च द्योतकः। अधः यानी कि नीचे, स्थितः यानी कि स्थित, हरितवर्णः यानी कि हरा रंग, वसुंधरायाः यानी कि पृथ्वी का, सुषमायाः यानी कि सौंदर्य का, उर्वरतायाश्च यानी कि उपजाऊपन का, द्योतकः यानी कि द्योतक या सूचक है।
नीचे स्थित हरा रंग पृथ्वी के सौंदर्य का और उपजाऊपन का सूचक है। तेजिंदरः, तेजिंदर कहता है किससे? शुचे यानी कि शुचि से। तेजिंदर शुचि से कहता है ध्वजस्य मध्ये एकम नीलवर्णम चक्रम वर्तते। ध्वजस्य यानी कि झंडे के मध्य यानी कि बीच में, एकम यानी कि एक, नीलवर्णम यानी कि नीले रंग का, चक्रम यानी कि चक्र, वर्तते यानी कि है। तेजिंदर कहता है शुचि, झंडे के बीच में एक नीले रंग का चक्र है। शुचि, शुचि कहती है आम आम, हाँ हाँ, इदम अशोक चक्रम कथ्यते। इदम यानी कि इसे, अशोक चक्रम यानी कि अशोक चक्र, कथ्यते यानी कि कहते हैं। हाँ हाँ, इसे अशोक चक्र कहते हैं। एतत् प्रगतेः न्यायश्च प्रवर्तकम। एतत् यानी कि यह, प्रगतेः यानी कि प्रगति का, न्यायस्य यानी कि न्याय का, च यानी कि और, प्रवर्तकम यानी कि प्रवर्तक है। यह प्रगति और न्याय का प्रवर्तक है। सारनाथे अशोक स्तंभः अस्ति। सारनाथे यानी कि सारनाथ में, अशोक स्तंभ यानी कि अशोक स्तंभ, अस्ति यानी कि है। सारनाथ में अशोक स्तंभ है। तस्मात् एव एतत् गृहीतम। तस्मात् यानी कि वहां से, एव यानी कि ही, एतत् यानी कि इसे, गृहीतम यानी कि ग्रहण किया गया है। वहां से ही इसे ग्रहण किया गया है। प्रवणः, प्रणव कहता है अस्मिन् चक्रे चतुर्विंशतिः आराः सन्ति। अस्मिन् यानी कि इस, चक्रे यानी कि चक्र में, चतुर्विंशतिः यानी कि चौबीस, आराह यानी कि तीलियां, सन्ति यानी कि हैं। इस चक्र में चौबीस तीलियां हैं। मेरी, मेरी कहती है भारतस्य संविधान सभायां 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस तमे वर्षे समग्रतया अस्य ध्वजस्य स्वीकरणं जातम्। भारतस्य यानी कि भारत के, संविधान सभायाम यानी कि संविधान सभा में, 22 जुलाई सन 1947 को समग्रतया यानी कि समग्र या पूर्ण रूप से, अस्य यानी कि इसे या इस, ध्वजस्य यानी कि झंडे को, स्वीकरणम जातम यानी कि स्वीकार किया गया। मेरी कहती है संविधान सभा में 22 जुलाई 1947 को समग्र रूप से या पूर्ण रूप से इस ध्वज को स्वीकार किया गया। तेजिंदरः, तेजिंदर कहता है अस्माकं त्रिवर्णः ध्वजः राष्ट्रगौरवश्च प्रतीकः। स्माकम यानी कि हमारा, त्रिवर्णः यानी कि तिरंगा, ध्वजः यानी कि झंडा, स्वाधीनतया यानी कि स्वाधीनता का, राष्ट्र गौरवस्य यानी कि राष्ट्र गौरव का, च यानी कि और, प्रतीका यानी कि प्रतीक है। हमारा तिरंगा झंडा स्वाधीनता और राष्ट्र गौरव का प्रतीक है। अतएव स्वतंत्रता दिवसे गणतंत्र दिवसे च अस्य ध्वजस्य उत्तोलनं समारोहपूर्वकं भवति। अतएव यानी कि इसलिए, स्वतंत्रता दिवसे यानी कि स्वतंत्रता दिवस पर, गणतंत्र दिवसे यानी कि गणतंत्र दिवस पर, च यानी कि और, अस्य यानी कि इस, ध्वजस्य यानी कि झंडे को, उत्तोलनम का अर्थ होता है फहराना, समारोह पूर्वकम यानी कि समारोह पूर्वक। इसलिए स्वतंत्रता दिवस और गणतंत्र दिवस पर इस झंडे को समारोह पूर्वक फहराया जाता है। जयतु त्रिवर्णः ध्वजः जयतु भारतम। जयतु यानी कि जय हो, त्रिवर्णः यानी कि तिरंगे, ध्वजा यानी कि झंडे की, जयतु भारतम यानी कि भारत की जय हो, तिरंगे झंडे की जय हो, भारत की जय हो। तो यहाँ पर हमने अष्टमः पाठ त्रिवर्ण ध्वजा का अध्ययन कर लिया है, इसके अर्थ को समझ लिया है। इसके अभ्यास कार्य को हम करेंगे अगली वीडियो में। पाठ से संबंधित कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.